सवाल लेंगे कोलकाता से सुभाष रेखा और ट्विटर पर इन्होंने अपनी क्वेरी हमसे शेयर की है और विप्रो को लेकर काफ़ी ज़्यादा क्वेरीज आती हैं और आनी भी चाहिए क्योंकि एक लंबा समय हो गया, करीब छः आठ महीने का समय बीत गया जब ये शेयर पौने चार सौ से सवा चार सौ वाली रेंज में ही ट्रेड कर रहा है। अभी भी देखिए तीन सौ इक्यानवे रुपये के आसपास का भाव है। अविनाश जी, आपसे ही व्यू चाहेंगे। देखिए विप्रो को लेकर खबरें बहुत आई हैं, नेगेटिव पॉजिटिव नेगेटिव ये है कि फ्रेशर्स को इन्होंने जो पहले सैलरी ऑफर दिया था फिर उसको कट किया, बोला कि आप इस पे ज्वाइन कर लीजिए। चार बिजनेस वर्टिकल इन्होंने बनाए थियरी डेलापोर्ट ने, मतलब दो अगर ढाई साल के अपने टेन्योर में उन्होंने दूसरी बार ये रिस्ट्रक्चरिंग की है कंपनी में बिजनेस को लेके। अब लेकिन फॉर्चून चेंज होते हुए दिख नहीं रहे हैं शॉर्ट टर्म में और ग्लोबल हेडविंड्स कहीं ना कहीं काम कर रहे हैं अभी भी। जब जब खराब खबरें आती हैं ग्लोबल सेंटिमेंट थोड़े खराब होते हैं, आईटी मेटल में हम प्रेशर देखते ही देखते हैं। विप्रो का अगर हम मान लीजिए आपसे अगर हम साल भर का भी नजरिया पूछें, अगर आपको भरोसा है कि जहां से ये टूटा था शेयर उस लेवल तक जाने की कोशिश कर सकता है या फिर जो ट्रेंड हम छह आठ महीने से देख रहे हैं वही अभी इसमें चालू रहेगा?
नहीं देखिए, मुझे लग रहा है कि विप्रो में अभी भी दिक्कतें प्रेजेंट रहेगी और मुझे लग रहा है कि देखिए जो मार्च का क्वार्टर आने के बाद जो पूरे साल का नंबर आएगा, मैनेजमेंट की जो कमेंट्री आएगी और जो डिमांड आउटलुक का you know you know trajectory हमको पता चलेगी, उसके बाद ही एक नियर टर्म का ट्रेंड बनेगा। मेरे ख्याल से अभी तो फिलहाल मुझे नहीं लग रहा है कोई बड़ा नियर टर्म ट्रिगर है, क्योंकि अभी भी जो हेडविंड्स यूएस यूरोप में है वो काफी सिग्निफिकेंटली नेगेटिव है। अभी भी you know Europe के मार्केट को लेके काफी दिक्कतें दिख रही है, तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से मुझे लग रहा है कि जो अंडर परफॉर्मेंस आपको विप्रो के शेयर में देखने को मिली वो थोड़ा समय के लिए जारी रहेगा। आ, मुझे नहीं लगता है कि विप्रो में कोई वैल्यू प्रपोजिशन या कोई वैल्यू बाइंग अभी होनी चाहिए, तो थोड़ा सा इंतजार करिए। मेरे ख्याल से एक मार्च के रिजल्ट्स आने के बाद एक फ्रेश रिव्यू ले सकते हैं, लेकिन डेफिनेटली इस लेवल से अभी डाउन साइड मोरलेस कैप्ट है, ऊपरी लेवल से ये स्टॉक काफी टूटा है, तो जो निवेशक खरीदना चाहते हैं मेरे ख्याल से मार्च नंबर जब अप्रैल, मिड अप्रैल या अप्रैल एंड तक आएंगे तभी डेफिनेटली थोड़ी सी और सर्टेनिटी मिलेगी कि आने वाला साल कैसा है।
हम्म ओके ठीक है तो ये राय है विप्रो पर। आ, अगला सवाल।